Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे Allahabad high court group C D driver steno के एग्ज़ाम डेट और admit Card को लेकर। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसकी परीक्षाएँ जल्द ही कंडक्ट हो जाती हैं और इसी वजह से सभी जितने भी अभ्यर्थी हैं जो कि इस परीक्षा में शामिल हुए हैं, यानी उन्होंने फॉर्म फिलअप किया है, वो परेशान है अपने एग्ज़ाम डेट को लेकर कि कब आपके एग्ज़ाम डेट आएँगे। और हमेशा से Allahabad High Court का अपना एक रिकॉर्ड रहा है कि जब भी आपके नोटिफिकेशन आते हैं, उसके नोटिफिकेशन के जो क्लोजिंग डेट होते हैं, उसके एक महीने के अंदर आपके एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाते हैं। तो क्या इस बार भी ऐसा होगा? कब तक एग्ज़ाम हो सकते हैं? क्या पॉसिबिलिटी है? उसके बारे में बात करेंगे। आप सभी लोगों के कई क्वेश्चन आ चुके हैं कि क्या परीक्षा दिसंबर तक हो पाएगी या क्या एक ही दिन में लिखित परीक्षा और टाइपिंग दोनों होने की पॉसिबिलिटी है? तो सबसे पहले आप एक बात जान लीजिए कि लिखित परीक्षा और टाइपिंग एक डेट में नहीं होगी। इसलिए नहीं होगी क्योंकि जो आपकी परीक्षा होती है group C D driver steno की, ये ऑफलाइन मोड में परीक्षाएँ होती हैं। जब ये परीक्षा ऑनलाइन अगर होती तो पॉसिबिलिटी होती है, जैसे कि 2021 में R O A R O के लिए Allahabad High Court ने ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट कराया और सेम डे पर ही आपकी टाइपिंग भी ले ली थी, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। तो आप इसके लिए निश्चिंत रहिए। आपका जो है पहले लिखित परीक्षा होगा, उसके लगभग एक महीने का समय मिल सकता है और उससे ज़्यादा तो नहीं मिलेगा, उसके बाद ही आपकी टाइपिंग होती है। तो ये आप समझ सकते हैं। और टाइपिंग हिंदी इंग्लिश दोनों में होती है। टाइपिंग से संबंधित संपूर्ण जानकारी पहले भी आपको दी जा चुकी है। अब बात कर लेते हैं परीक्षा के एग्ज़ाम डेट को लेकर कि कब होगी, क्या दिसंबर तक पॉसिबिलिटी है। कुछ समय पहले आप सबको पता ही चल चुका होगा कि एनटीए ने एक नोटिस जारी की थी। एनटीए के द्वारा एक नोटिस आया जिसमें 17 दिसंबर और 18 दिसंबर की डेट आई, लेकिन वो नोटिस अब है नहीं, वो डिलीट कर दी गई थी। और जो पिछली बार यानी इसके पहले जो वैकेंसी आई थी ग्रुप सी डी की, उसकी जो एग्ज़ाम डेट थी वो भी आपके 17-18 दिसंबर ही थे। अब और सेकेंड शिफ्ट में ही एग्ज़ाम सभी हुए थे, तो वही सेम वही चीज़ आई थी नोटिस पे और वो हट गई थी, कुछ ही देर के लिए थी। तो हो सकता है कि कोई दिक्कत हो पर उसमें मिस्टेक हो, लेकिन इससे एक बात तो क्लियर हो रही है और आप भी समझदार हैं, इतना तो समझ चुके होंगे कि अगर आज देखा जाए तो आपका है थर्टीन थर्टीन नवंबर है, तेरह नवंबर है आज। तो पंद्रह दिन के अंदर अगर एग्ज़ाम लेना होता तो आपकी नोटिस आ चुकी होती, आपकी नोटिस नहीं आई। इसका मतलब है आप मान के चलिए नवंबर में एग्ज़ाम तो नहीं होंगे, तो क्या दिसंबर में हो सकते हैं? बिल्कुल, दिसंबर में बहुत पॉसिबिलिटी है इस एग्ज़ाम के होने की। अगर दिसंबर में नहीं होता है एग्ज़ाम तो आपका जनवरी फरवरी में भी एग्ज़ाम नहीं होगा, क्योंकि महाकुंभ है और जो exam centre Allahabad high court के होते हैं प्रयागराज में बहुत ही अधिक मात्रा में बनाए जाते हैं।
एक बात और बता दूं आपको कि जो आपके दिसंबर में होंगे तो कब तक पॉसिबिलिटी है, अगर आप देखें, अगर शेड्यूल देखें, अगर आप एक प्रतियोगी छात्र हैं तो आपको इतना तो पता होगा कि कुछ एग्ज़ाम है जो आपके बड़े स्तर के एग्ज़ाम है और वो लगे हुए हैं सिक्वेंसली। जैसे देखेंगे आप तो आपको पता होगा कि आपको जो है सात और आठ दिसंबर को आपके पीसीएस की परीक्षाएं कंडक्ट हो रही हैं। अभी तो उस पर विरोध प्रदर्शन चल रहा है। अच्छा ही होगा कि अगर आयोग मान ले और एक ही शिफ्ट में आपके एग्ज़ाम हो जाए, ठीक है। एक ही शिफ्ट का मतलब है वन डे पे वन शिफ्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाए, तो मान लीजिए एक डेट इसमें से कोई, तो लेकिन हम वही मान के चल रहे हैं कि सात आठ दिसंबर आपके एग्ज़ाम है। उसके बाद आपने को पता होगा जो आपकी सीटेट की परीक्षाएं होती हैं, ठीक है, जो है टीचिंग की जो परीक्षाएं होती हैं, एलिजिबिलिटी टेस्ट, उसकी परीक्षा चौदह दिसंबर को होनी है, ठीक है। तो सात आठ और ये आप देख रहे हैं चौदह, और वैसे तो तेरह दिसंबर को बिहार पीसीएस की परीक्षा है, लेकिन वो बात और है कि वो अदर स्टेट का है, लेकिन मान लेते हैं क्योंकि यहाँ पर भी अधिक मात्रा में ही लोग जुटे हुए हैं इसके लिए। फिलहाल हम केवल यूपी की भी बात करें तो जैसे आपको मैंने बताया सात आठ दिसंबर ये बिजी शेड्यूल है आपका। चौदह चौदह पंद्रह दोनों सिक्वेंसली अगर मान लें तो ये भी बिजी शेड्यूल है सीटेट के लिए। उसके बाद बात करें, जो मैं परीक्षाएं आपको बता रही हूँ सभी ऑफलाइन मोड की बता रही हूँ। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपको पता है आरओ और एआरओ की जो परीक्षा है बाईस और तेईस दिसंबर को, ये भी है, ठीक है। तो अगर इसमें से हम पंद्रह आपका ये है और बीस, मतलब बीच के ही डेट आपके बच रहे हैं, कौन कौन से लगभग आप देख सकते हैं सोलह, सत्रह, अट्ठारह और उन्नीस दिसंबर, लगभग ये चार डेट अगर मान लेते हैं आप, सत्रह दिसंबर, अट्ठारह दिसंबर, उन्नीस दिसंबर और ये बीस दिसंबर, तो मैक्सिमम चांस इस पर बनते हैं आपके एग्ज़ाम के। अगर इस पर एग्ज़ाम नहीं होता है तो आपको पता है कि आपके जो है बाईस तेईस को आर ओ और ए आर ओ की परीक्षाएं कंडक्ट होनी है। अगर वन शिफ्ट में एग्ज़ाम हो जाता है, one day one shift exam, तो एक दिन मान लीजिए लेगा, तो आप देखेंगे तेईस तक, फिर ये आपके लास्ट के बचते हैं दिन। लास्ट के का मतलब वही है आपका कि पच्चीस दिसंबर से लेकर तीस दिसंबर। तो जितने भी अभ्यर्थी इस परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं वो सीरियस होकर अपना कंटिन्यू पढ़ाई करते रहिएगा। इलाहाबाद जो हाई कोर्ट है वो एग्ज़ाम आपका करा लेता है, एनटीए के द्वारा जल्दी एग्ज़ाम हो जाते हैं। तो ये मान के चलेंगे आप कि सत्रह दिसंबर से तीस दिसंबर के बीच में कभी भी परीक्षाएं आपकी कंडक्ट होने की जो है प्रबल संभावना है, है ना। तो आप अच्छे से टारगेट बनाइए और अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहिए। एग्ज़ाम आपके हो सकते हैं, पूरी पॉसिबिलिटी है, नाइन्टी फाइव परसेंट चांस है आपके होने के, फाइव परसेंट है ना होने के। अगर पाँच परसेंट जो मैं बता रही हूँ नहीं होगा, अगर नहीं हो गया तो ये भी जान लीजिएगा कि जनवरी और फरवरी में भी एग्ज़ाम नहीं होंगे, केवल फिर उसके बाद मार्च अप्रैल में एग्ज़ाम चले जाएंगे आपके, तो ये हो सकता है। तो यही आपको चीज़ें बतानी थी। अब आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि आपकी परीक्षाएं कब तक होंगी। और रही बात admit card की, जब आपके एग्ज़ाम होने होंगे उसके कुछ दो तीन दिन पहले आपके admit card जारी कर दिए जाएंगे, ऑफलाइन मोड में एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो यही सारी सूचना आपको देनी थी इससे संबंधित। उम्मीद करते हैं आपके सारे जो भी डाउट्स रहे होंगे इस परीक्षा को लेके क्लियर हो गए होंगे।
निरंतर पढ़ाई करते रहिएगा, क्योंकि समय बहुत कम है, अगर देखें तो एक महीने भी नहीं है ठीक ठीक अगर एग्ज़ाम हो जाते हैं तो, इसलिए बेहतर ढंग से रिवीजन मस्ट है, उसको करते रहिए। कट ऑफ काफ़ी बेहतर रहता है, इसका हाई रहता है, तो सिलेक्शन लेना है तो बेहतर आपको तैयारी भी करनी पड़ेगी। नेक्स्ट वीडियो में जल्द फिर मिलेंगे। जय हिंद।